Hello and welcome you all to Beat the Street. Today we are going to discuss a something very interesting और something very special story about Ambani's connection to Adani's NDTV hostile takeover. और आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि किस तरह से ये जो एंटिटी है वो काफ़ी काफ़ी ऐसा लग रहा था पहले कि अंबानी यहाँ पर इसमें टेक ओवर कर सकते हैं, बट यहाँ पर अडानी का टेक ओवर हो जाता है। तो उसके पीछे की जो स्टोरी है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो स्टार्टिंग से शुरुआत करेंगे और अगर आप चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये ट्वीट पे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला है, तो आप Twitter पे हमारे को जरूर फॉलो करें for these kind of detailed understandable video और इन्वेस्टिगेटिव वीडियोज़। उसके लिए हमारे को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले शुरुआत करते हैं। ये शुरुआत होती है 2009 में। 2009 में एक uh, नीरा राडिया जो कि कॉर्पोरेट लॉबिस्ट के नाम से जानी जाती है, आप इसको गूगल कर सकते हैं। तो नीरा राडिया जो कॉर्पोरेट लॉबिस्ट, लॉबिस्ट क्या होता है कि जो गवर्नमेंट और कॉर्पोरेट के बीच में मतभेद होते हैं या उनके बीच में जो जो भी उनको बताना है, कॉर्पोरेट को गवर्नमेंट को बताना है, गवर्नमेंट को कॉर्पोरेट को बताना है, तो उसमें जो बीच में जो लोग होते हैं उनको लॉबिस्ट बोला जाता है। और दूसरा था ईटी के जर्नलिस्ट एम के वेणु। तो ये दोनों कन्वर्सेशन कर रहे थे। उसमें सबसे पहले ये कन्वर्सेशन निकल के आती है कि मनोज मोदी आ, को हेल्प करनी पड़ेगी प्रणय रॉय की। और प्रणय रॉय मैं आपको बता देता हूँ, प्रणय रॉय जो है वो ये हैं साहब जी जो NDTV के प्रमोटर हैं। तो NDTV के प्रमोटर की हेल्प मनोज मोदी कर रहे हैं। मनोज मोदी कौन है? मनोज मोदी अंबानी के राइट हैंड है। तो ये स्टार्टिंग शुरुआत होती है 2009। ये है एक टीजर। तो टीजर में स्टार्टिंग में आपको समझ में आता है कि प्रणय रॉय को पैसों की जरूरत है 2009 में। वो क्यों है, क्या है, वो हम वीडियो में देखेंगे, बट अभी फिलहाल पैसों की जरूरत है और वो मनोज मोदी उनकी हेल्प करने आते हैं। और ये नीरा राडिया इसमें बीच में सेटिंग करवाती है और ईटी के जर्नलिज्म को यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अब यहाँ पर मनी फ्लो कैसे होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट है और ये हर ट्रांजेक्शन को आपको ढंग से समझना पड़ेगा टू अंडरस्टैंड कि पैसा किधर से आया और किधर गया। तो ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक सिंपल स्ट्रक्चर बनाया कि रिलायंस की एक होली ओन्ड कंपनी है, wholly owned subsidiary Reliance Ventures Limited. वो क्या करती है, एक लोन देती है 403 करोड़ का शियानो रिटेल प्राइवेट लिमिटेड को। और जो शियानो रिटेल प्राइवेट लिमिटेड है वो इटसेल्फ होल्डिंग कंपनी, एक subsidiary company, wholly owned subsidiary Reliance Industrial Investment Holding Company Limited की, और वापस Reliance Industrial Investment Corporation Limited तो रिलायंस की होली ओन्ड सब्सिडरी। तो अल्टीमेटली रिलायंस ने अपनी ही होली ओन्ड सब्सिडरी को लोन दे दिया 403 करोड़ का। और 403 करोड़ का ये जो लोन होता है, ताकि ये आपकी जो होल्डिंग कंपनी है उसके बुक्स में इस तरह से नहीं दिखे, तो आप क्या करते हो, आप मल्टीपल बीच में एंटिटीज क्रिएट कर देते हो। और उसके बाद वो लोन देती है विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड, जिसको हम वीसीपीएल बोलेंगे आगे से। तो वीसीपीएल जो एंटिटी है उसमें अभी जो अडानी ने एक्विजिशन किया है वो वीसीपीएल को एक्वायर किया है अडानी ने, जबकि इसमें लोन किसने दिया था इसको, इसको लोन दिया था रिलायंस ने। तो सबसे पहले तो रिलायंस ने यहाँ पर 400 करोड़ का विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड को लोन दे देती है। अब during the time of transaction जो यहाँ पर जो कंपनी है विश्व प्रधान कमर्शियल लिमिटेड, उसमें जो दो डायरेक्टर थे उस टाइम जब ये ट्रांजेक्शन हुआ तब थे अश्विन खासगीवाला एंड सीएफओ, जो कि सीएफओ थे उस टाइम के रिलायंस रिटेल के और वीपी फाइनेंस थे, एंड रिलायंस उनके लिंक्डइन के हिसाब से। और कल्पना श्रीनिवासन जो कि सी एस है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की, वो इसमें आपके विश्व प्रधान कमर्शियल वीसीपीएल में वो उस टाइम डायरेक्टर बनते हैं। ठीक है, अभी तक का बहुत ही सिंपल है कि 400 करोड़ का लोन देते हैं, 400 करोड़ का लोन विश्वकर्मा विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड को मिल चुका है। अब जो 403 करोड़ का लोन है वो लोन एग्रीमेंट इस तरीके का बनाया जाता है कि विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड जिसमें भी पैसा लगाएगा, मतलब जिस जिसमें इसने पैसा लगाया, जो कि NDTV में पैसा लगाया इन्होंने, तो NDTV के साथ ये इस तरह के राइट्स लिखते हैं कि जो 400 करोड़ का हम लोन दे रहे हैं, ये एक तो दो ट्रेंच में देते हैं, 350 करोड़ और एक 53 करोड़ करके ऐसे दो ट्रेंच में देते हैं। तो उसका भी रीज़न मैं आपको बताऊंगा वीडियो में। और 350 करोड़ का जो लोन होता है उसमें इस तरीके की ये चीज़ें लिखते हैं कि आपको इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं देना है, आपको इसके बदले आपको इस तरह के राइट्स मिल जाएंगे, कॉल ऑप्शन के जो राइट्स मिल जाएंगे कि आप जब चाहें तब आप आरआरपीआर होल्डिंग की जो आरआरपीआर जो होल्डिंग है, आरआरपीआर को लोन देते हैं, विश्व प्रधान कमर्शियल लिमिटेड है वो आरआरपीआर को लोन देते हैं। आरआरपीआर का मैं आपको पूरा समझाऊंगा कि वो आरआरपीआर कैसे बनी, क्या है आरआरपीआर। तो आरआरपीआर NDTV की NDTV की आप देखोगे शेयर होल्डिंग पैटर्न में, तो आरआरपीआर का मेजोरिटी स्टेक 29% सबसे हाईएस्ट सिंगल शेयर होल्डर का स्टेक आरआरपीआर का है। तो आरआरपीआर एक प्रमोटर कंपनी है जिसमें लोन देते हैं वीसीपीएल। वीसीपीएल लोन देता था इसको 403 करोड़ का, और 403 करोड़ का लोन देने के बाद क्या होता है, वहाँ पर कॉल ऑप्शन उनको दिया जाता है कि आप जब चाहें during the tenure of time, during the tenure जो कि आपका 10 साल का था 2009 से 2019 तक, और उसके अलावा आपका उसके बाद भी जब चाहें आप अपनी आपकी जो सारी होल्डिंग है उसको आरआरपीआर की होल्डिंग से कन्वर्ट कर सकते हो। तो आपको इनडायरेक्टली वहाँ पर स्टेक मिल जाता है 29% ऑफ NDTV का। बट क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें और चल रही थी तो 2009 से 2019 तक इसमें कोई चीज़ें चेंज नहीं होती है, और इसमें सीबीआई और आप कह सकते हैं सेबी सब इसमें इन्वॉल्व थे, तो उस टाइम तक कभी कुछ इसमें कोई ट्रांजेक्शन नहीं किया गया इस तरीके का जो अभी ADANI ने किया है। तो इन द सेम ईयर, उसी साल राधिका रॉय और प्रणय रॉय की बैलेंस शीट में भी सेम 403 करोड़ का लोन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जो यहाँ पर लोन दिया जाता है रिलायंस की जो कंपनी है वो 403 करोड़ का लोन देती है, वो यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। तो अल्टीमेटली ऐसा आप ये आर्टिकल भी देख सकते हैं, न्यूज़ लॉन्ड्री ने आर्टिकल निकाला था 2015 में, वहाँ पर 403 करोड़ का लोन आपको दे देते हैं। और Reliance did exact same with the NDTV as they did with the Raghav Bahl's TV eighteen network eighteen को के साथ भी उन्होंने किया था। तो सेम uh, की आपका जब भी हम चाहें वो वारंट्स के थ्रू इक्विटी में कन्वर्ट कर सकते हैं और मेजोरिटी राइट्स फिर रिलायंस को मिल जाएंगे। तो ये सेम इन्होंने कर दिया। तो शियानो प्राइवेट लिमिटेड अभी जो कंपनी थी वो भी रिलायंस की कंपनी थी, और रिलायंस ने विश्वकर्मा को दिया। विश्वकर्मा विश्वकर्मा का आप देखोगे तो विश्वकर्मा ने राधिका रॉय, प्रणय रॉय की होल्डिंग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को यहाँ पर लोन दे देते हैं। तो अल्टीमेटली पैसा अभी पहुंच चुका है आरआरपीआर के पास। आरआरपीआर क्या है? आरआरपीआर एक कंपनी बनाई गई जो राधिका रॉय, प्रणय रॉय, जो कि इस कंपनी के NDTV के प्रमोटर हैं, उन्होंने कंपनी बनाई। अब क्या होता है, इसमें इंटरेस्टिंग केस आता है, वो स्टार्ट होता है 2009 के बाद। सो आफ्टर 2009, 2012 में क्या होता है, एक थर्ड कंपनी आती है एमिनेंट करके। जो एमिनेंट कंपनी है वो एमिनेंट कंपनी है, उसका ओनर है महेंद्र नाटा। महेंद्र नाटा कौन है? जो बोर्ड मेंबर है जियो में और एमडी है एचएफसीएल के। तो एचएफसीएल के जो एमडी हैं और महेंद्र नाटा एक बहुत ही क्लोज पर्सन है मुकेश अंबानी के, और वो इस पूरी कंपनी को खरीद लेते हैं और उसकी जो ओनरशिप है वो उनके पास चल जाती है। और वो जो लोन है पूरा 403 करोड़ का to R R P R loan जो दिया जाता है वो उसको 50 करोड़ में ही खरीद लेते हैं। ये कंपनी महेंद्र नाटा खरीद लेते हैं 50 करोड़ में। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़, अभी क्या हुआ था, अभी तक 400 करोड़ का लोन दिया था, 400 करोड़ का लोन NDTV को दे दिया रिलायंस ने, और रिलायंस ने इस कंपनी को बेच दिया महेंद्र नाटा को 50 करोड़ में। तो यहाँ पे कहाँ क्या हुआ, 350 करोड़ हो गए गायब, ठीक है। अल्टीमेटली रिलायंस को रिलायंस की बुक से निकल गए 350 करोड़, समझ रहे हो आप। तो वो सबसे इंपॉर्टेंट है। अभी यहाँ से पहले, सबसे पहली चीज़ तो 350 करोड़ वहाँ से निकल गए और इनके पास राइट्स आ गए। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आरआरपीआर को पैसों की जरूरत क्यों थी, वो भी समझना जरूरी है। तो 2007 में आप देखोगे तो रॉय ने बाईबैक किया था जनरल एटलांटिक से NDTV के लिए, और उनको इसके लिए पैसों की जरूरत थी, तो इन्होंने इंडिया बुल से लोन लिया 500 करोड़ का। 500 करोड़ का लोन लिया और इनसे चुका नहीं, तो फिर इन्होंने क्या करा, आईसीआईसीआई से लोन लिया, आईसीआईसीआई 375 करोड़ का लोन लिया, और वो लोन की इंटरेस्ट रेट ज़्यादा थी, तो 350 करोड़ का जो लोन है ना, तो मैंने आपको बताया था 403 करोड़ का लोन दिया टोटल, वो दो ट्रेंच में दिया था, 350 और 53 करोड़, समझ रहे हो। तो 350 करोड़ का जो पैसा आया वो पूरा का पूरा कहाँ चला गया, पे ऑफ करने में। आईसीआईसीआई का जो लोन है वो पे ऑफ हो गया, और अब राइट्स चले गए रिलायंस के पास, या आप कह सकते हैं वो वीसीपीएल एंटिटी के पास, कि वो जब चाहे जब इसको कन्वर्ट कर सकती है। बट वो वीसीपीएल किसके पास है, वीसीपीएल थी महेंद्र नाटा के पास। ये सबसे इंपॉर्टेंट आदमी हो गया अभी एचएफसीएल का जो ओनर है, और महेंद्र नाटा जो क्लोज पर्सन है। अब कभी भी तो इसमें दो तीन आर्टिकल है जो आप रेफर कर सकते हैं, आर वर्ड इन जो मैंने आप हमारे Twitter के इसका थ्रेड का लिंक मैं नीचे डाल दूंगा, वो आप रेफर कर सकते हो, उसमें पूरा डिटेल और डिटेल में यहाँ पर दिया हुआ है। वैसे मैं आपको पूरी चीज़ें डिटेल में ही बता रहा हूँ, बट इसमें 350 करोड़ जो है वो निकल जाते हैं। सबसे पहले तो रिलायंस की बुक्स, रिलायंस की बुक्स से बाहर निकल जाते हैं, और महेंद्र नाटा को अल्टीमेटली फ़ायदा हो जाता है इससे। और अभी जो ट्रांजेक्शन हुआ है तो आरआरपीआर ने जो आपके जो दो लोन दिए लिए उससे पे ऑफ कर दिया। अभी आरआरपीआर के साथ कुछ भी गलत नहीं हुआ है, अभी तक कुछ भी यहाँ पर चेंजेस चेंज नहीं हुई है। और अगर ये आपको ट्रांजेक्शन दिखाऊं तो ये भी आपने देख लिया है। नाउ नेक्स्ट एंट्री होती है अब ADANI की। अब ADANI की एंट्री कहाँ हुई, अभी तक तो रिलायंस हम देख रहे थे कि क्या होता है। तो ट्वेंटी थर्ड अगस्त को क्या होता है कि रिलायंस, रिलायंस क्या वीसीपीएल की जो कंपनी है जिसके पास अल्टीमेट राइट्स पड़े हुए थे, जो कि महेंद्र नाटा अभी जो उसके फिलहाल वीसीपीएल के अगर हम डायरेक्टर देखेंगे ना तो दो बंदे हैं, अनिल जैन और कुश कुल आ, कुल करके कुछ ऐसा बंदा है, मैं अभी आगे वीडियो में बता दूंगा। बट वो उन दोनों भी एचएफसीएल की कहीं ना कहीं वो ग्रुप एंटिटीज से रिलेटेड है। तो ADANI क्या करता है, ADANI सरप्राइजिंगली आता है सुबह ट्वेंटी थर्ड अगस्त को सुबह, और उसके बाद वो अक्वायर कर लेता है वीसीपीएल को। वीसीपीएल का अक्वायर करने के एक ही एक ही दिन के अंदर, इट इज़ क्वाइट सरप्राइजिंग कि एक ही दिन के अंदर वो वीसीपीएल को अक्वायर कर लेता है, वहाँ पर इक्विटी ले लेता है और ओपन ऑफर भी ट्रिगर कर देता है। तो ये काफ़ी सरप्राइजिंग है क्योंकि कोई, कोई भी बंदे के लिए एक ही दिन में ये सब करना it is next to impossible, but वो सब कर चुके हैं। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट है कि यार Ambani ने क्यों नहीं किया इससे पहले और अभी क्या चीज़ें चेंज हुई, और इससे पहले अगर हम देखेंगे तो एक महीने से NDTV share का क्यों भाग रहा है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो 22 जुलाई को एक एसएटी का और सिक्योरिटी ट्राइब्यूनल का यहाँ पर आता है ऑर्डर। वो कहता है कि सेबी का जो ऑर्डर था जो रोक रहा था वीसीपीएल को अक्वायर करने के लिए, मतलब वीसीपीएल के पास क्या थे कि वीसीपीएल के पास हमेशा राइट्स थे कि वो कभी भी चाहे तो वो अक्वायर कर सकती है और टेक ओवर कर सकती है। तो वो टेक ओवर रेगुलेशन का उल्लंघन था, तो उल्लंघन के चलते सेबी ने उसको रोका हुआ था। सेबी के ऑर्डर को क्या कर देती है, सेट आके हटा देती है कि अभी जब वीसीपीएल चाहे तब कन्वर्ट कर सकती है, ये एक नॉर्मल बिजनेस ट्रांजेक्शन है, किया जा सकता है। तो अब क्या होता है, 22 जुलाई के बाद अगर आप देखोगे तो स्टॉक में रैली देखने को मिल जाती है आपको, बट I think लोगों को पहले भी पता था और एक साल पहले से काफ़ी बातें चल रही थी कि ADANI कभी भी NDTV को अक्वायर कर सकता है। uh, तो तब से क्या होता है कि शेयर भागना स्टार्ट करता है, बट लोगों को पता नहीं कि क्यों भाग रहा है, क्या भाग रहा है। बट 180 से 375 हो जाता है, 108% का रिटर्न यहाँ पर ऑलरेडी शेयर ने, और आज भी 5% अप है, तो करीबन करीबन और ज़्यादा ही हो गया है, तो 110 115% के लमसम का गेन हो चुका है from the day when the SET order came. Now अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अनिल कुमार जैन जो कि 2016 से इस कंपनी में है, वो क्लोज कनेक्शन है महेंद्र नाहटा से, क्योंकि उनकी एचएफसीएल की जो एचएफसीएल की एक एंटिटी है, HFCL BEZEQ telecom limited, उसमें वो डायरेक्टर है वापस। और दूसरा बंदा है कुलविंदर पाल सिंह, उनका भी अनिल के साथ क्लोज डायरेक्शन है क्योंकि उनकी और अनिल की दोनों कंपनियां सेम है बहुत सारी जगह। तो ये पूरा जो ट्रांजेक्शन बनाया जाता है वो क्या करते हैं कि अभी क्या होता है, वीसीपीएल जो नाटा और आप कह सकते हैं Ambani की कंपनी है, वो क्या करते हैं कि ADANI एएमजी इसको बाय करता है, वो करीबन one thirty one, one hundred thirteen crore, sorry one hundred and thirteen crore में इसको बाय करता है। अब आप, आपको मैं बता देता हूँ कि 50 करोड़ में किसने खरीदा था, नाटा ने खरीदा था। नाटा ने इसको बेचा कितने में, 113 करोड़ में। तो पिछले 2012 से अगर हम 2022 देखते हैं तो पिछले 10 सालों में उसका गेन कितना हुआ, ओनली 100%, 50 से 113 करोड़। अगर आप एफडी में भी कराते तो आपका इससे ज़्यादा रिटर्न होता। तो यहाँ पर, यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन खड़े होते हैं और इसका आंसर मेरे पास भी नहीं है, और वी नीड टू सी कि ये एक इवॉल्विंग स्टोरी है और हमारे को देखना पड़ेगा कि क्यों और ऐसा क्यों किया है कि भाई Ambani ने, Ambani जबकि इसको अक्वायर कर सकता था फिर भी उन्होंने ADANI को राइट्स क्यों दिए हैं। क्या इसमें कोई पॉलिटिकल कनेक्शन हो सकता है? तो डेफिनेटली हो सकता है, और might be something else can be possibility. But फिलहाल जो अभी प्राइमा फेसी देखने को मिलता है वो ये है कि 50 करोड़ में महेंद्र नाटा ने खरीदा और 113 करोड़ में आपके एएमजी मीडिया ने खरीद लिया। तो अल्टीमेटली अब महेंद्र नाहटा पिक्चर से आउट हो जाता है, अंबानी आउट हो जाता है और अब आ जाते हैं मिस्टर हमारे ADANI जी। ADANI जी क्या करते हैं, इसी एक ही दिन में एक्वायर करते हैं तीन एंटिटी, जो A M N L, next wave tele ventures private limited और एमिनेंट नेटवर्क प्राइवेट लिमिटेड, जिसके थ्रू ये सारे ट्रांजेक्शन होते थे, और वी सी पी एल, सारे को एक्वायर करके ये क्या करते हैं कि V C P L, Adani enterprise और इनकी जो A M G media network limited है उनसे ओपन ऑफर दे देते हैं। और ओपन ऑफर की जो प्राइसिंग आती है वो आती है करीबन two ninety four. Two ninety four क्यों आती है और क्या ये गलत नहीं है क्या? तो सबसे बता दूं कि मैं लास्ट ट्रेडिंग प्राइस अभी जो पाँच परसेंट अप है, ये थ्री सेवेंटी फाइव कल की प्राइस है, उसमें भी अब पाँच परसेंट अप है। अब ये करीबन करीबन छब्बीस परसेंट के लमसम का डिस्काउंट है ओपन ऑफर की जो प्राइस है। बट क्या ये पॉसिबल है? तो हाँ, क्योंकि जो सेबी का जो कैलकुलेशन है उसके हिसाब से ये फिफ्टीन टू या सिक्सटीन डेज के कुछ एवरेज होती है, वो प्राइस के हिसाब से आता है। And two ninety five four is okay, ऐसा नहीं है कि कुछ गलत हो रहा है या क्या है क्यों है, कुछ गलत नहीं है, everything is properly regulated. Now something which is interesting कि Adani is not much excited about this stock और this story, क्योंकि उन्होंने जो अगर उनको अगर असली में खरीदना होता तो ये करीबन करीबन उसकी जो प्राइसिंग होती वो करीबन चार सौ रुपये देते, क्योंकि अभी अगर इन्होंने जो प्राइस दी है वो तो वो प्राइस ऐसी प्राइस है जिसमें कोई भी आप हैंड ओवर नहीं करोगे ना। ओपन ऑफर में क्या करना है, आपको सेल करना है, सेल करने टाइप ही है। तो आप जब ओपन मार्केट में शेयर को आप चार सौ रुपये पे सेल कर सकते हो, तब आप क्यों टू नाइन्टी फोर में अपने शेयर को दोगे? ये एक और क्वेश्चन निकल के आता है अभी। तो ये क्या होता है कि अब टू नाइन्टी फोर में आप क्यों देंगे, तो you can sell share at three seventy five in the open market, तो why you will give to him. तो अब क्या होगा, ADANI के पास ओनली ट्वेंटी नाइन परसेंट स्टेक ही है, बट आर आर पी आर के पास स्टिल आर आर और राधिका रॉय और जो प्रणय रॉय है उनके पास अभी भी थर्टी टू परसेंट है जो मेजोरिटी स्टेक है। बट अब इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज़ ये आती है कि सबसे ज़्यादा स्टेक किसके पास है, राधिका रॉय प्रणय रॉय के बाद। तो राधिका रॉय और प्रणय रॉय के बाद यहाँ पर एफ आई ए की दो एंटिटीज़ हैं, उनके पास यहाँ पे स्टेक निकल के आता है, वो है L T S investment fund, जो कि एक Mauritius based F I A company है, और उसमें उसने चार और ADANI ग्रुप की कंपनी में पैसा लग रखा है। तो ऐसा लग रहा है कि mostly it can be related to Adani, and अगर वो वहाँ से भी उनको फंड मिल जाता है तो अगर ये टू नाइन्टी फोर पे ये हैंड ओवर कर देती है स्टेक को, तो कहीं ना कहीं ये वाली जो एंटिटी है उसका जो मेजोरिटी है, अगर आप यह देखेंगे इसका करीबन दस परसेंट स्टेक है और इसका पाँच परसेंट है। तो विकासा इंडिया ये फंड का इतना कुछ रिलेशन नहीं निकलता आता है, बट एल टी एस का यहाँ पे क्लियर कट रिलेशन निकल के आता है। तो अगर ये दस परसेंट ये दे देती है तो twenty nine plus ten percent तो थर्टी नाइन परसेंट स्टेक आ जाता है ADANI के पास, जो कि एक सिंगल शेयर होल्डर के पास, और राधिका रॉय प्रणय रॉय को मिला के थर्टी टू परसेंट ही है, तो thirty nine percent will be the majority stake which come to in the hands of Adani. तो अब ADANI के पास यहाँ पे मेजोरिटी स्टेक आ सकता है, जिसकी पॉसिबिलिटी है, बट क्या हो सकता है और जर्नलिज्म में क्या इसका इम्पैक्ट होगा? तो जर्नलिज्म में मेजोरिटी अभी तक तो फिलहाल प्रणय रॉय, राधिका रॉय ही रहेंगे, और अभी तक अगर स्टेक अगर कोई देता ही नहीं है तो 29% स्टेक ही ADANI के पास रहेगा, तो उससे वो कुछ नहीं कर सकता है। वो बस ये कर सकता है कि उसका जो इम्पैक्ट है वो ये होगा कि स्पेशल रेजोल्यूशन जो पास होते हैं कि फंड रेजिंग और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है वो यहाँ पर फिर राधिका रॉय, प्रणय रॉय नहीं कर पाएंगे, वो केवल मैनेज जो भी सिंपल थोड़ी बहुत चीज़ें हैं ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन कर पाएंगे, क्योंकि स्पेशल रेजोल्यूशन के लिए 75% वोट की जरूरत होती है और 29% वोट अगर ADANI के पास होंगे और अगर वो वोट नहीं करता है तो कहीं ना कहीं फिर आपकी चीज़ें आप नहीं कर पाओगे। और ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन में 51% स्टेक की जरूरत होती है, तो you can do this easily. अब क्या चीज़ निकल के आती है कि अब क्या हो सकता है और एक इन्वेस्टर के लिए किस तरह से सोचना है। तो as a rumours of Adani buying NDTV, Roy is always dismissed. तो राधिका रॉय और प्रणय रॉय से इसमें क्या हुआ कि कुछ डिस्कशन ही नहीं हुआ, क्योंकि उन्होंने 22 अगस्त को एक दिन पहले इस तरीके की न्यूज़ निकाली थी और इस तरीके की प्रेस रिलीज निकाली थी उनके खुद के हैंडल से कि हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, हमारा कोई डिस्कशन नहीं है, न पहले था न अब है, और कोई चेंज में ओनरशिप नहीं है। और 23 अगस्त को एकाएक ADANI आता है, ओपन ऑफर देता है और सब कुछ हो जाता है। तो राधिका रॉय और प्रणय रॉय को तो बिल्कुल ही अवेयर नहीं है कि वो कि पीछे क्या हो रहा है, और ये एक दिन में सब कुछ हो जाता है। तो मेरे को लगता है कि यार मोस्टली ये जो चीज़ें हैं वो सारी कोर्ट में जाएगी और कोर्ट में जाके ही ये चीज़ें सेटल हो पाएगी, क्योंकि जिस तरीके से चीज़ें हुई है इतनी फास्ट और जिस तरीके के प्रॉपर प्लानिंग के साथ की गई है, कहीं ना कहीं that can create a problem for both side. तो इसके कारण ये थोड़ा सा कोर्ट रूम साइड लगता है, बट हाँ एक बार अगर ओपन ऑफर दे चुके हैं वो and pump and dump story लगती है स्टॉक में, तो इसमें मेरा क्या पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी मैं बता देता हूँ कि ये completely pump and dump story है। ऑलरेडी स्टॉक इतना भाग चुका है, अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आने से पहले इतना भाग चुका था। अब दूसरी चीज़ है कि जो ओपन ऑफर है उसमें ट्वेंटी परसेंट, इससे ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट है। तो अगर आपने पैसा बना लिया है, मेरा मेरी तो ये मानना है कि अगर आपने पैसा बना लिया है तो एग्जिट ले लें, और अगर आपने पैसा नहीं बनाया है तो अगर आपने लिया ही नहीं है तो अब ले भी नहीं, क्योंकि जहाँ पर भी इस तरह की चीज़ें होती है वहाँ पर कहीं ना कहीं इश्यूज़ रहते हैं। और अगर स्टॉक बहुत टाइम से आपका इसमें पेटी पैक था और अभी एक ही दम में से रैली देखने को मिलती है जो भी चेंज ऑफ मैनेजमेंट के कारण, तो वो अब देखना पड़ेगा कि यार क्या चीज़ें असली में फंडामेंटली चीज़ें चेंज हो रही है आफ्टर, तो हम इसको टाइम देंगे एक वीक, एक क्वार्टर दो क्वार्टर तक देंगे। अगर ADANI असली में अक्वायर कर लेता है और इसके बाद और मेजोरिटी स्टेक आ जाता है, 26% भी आ जाता है, तो फिर यहाँ पर कहीं ना कहीं चीज़ें इंटरेस्टिंग हो सकती है, क्योंकि 29 और 26 can be a bigger chunk और वो 50 से ज़्यादा हो जाता है, तो वो एक कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटी आ जाती है। और ये ADANI एंटरप्राइज में ट्रांजेक्शन हो रहा है तो वो आप ध्यान रखें ज़रूर। एंड मुझे लगता है कि मोस्टली ये चीज़ें हैं जो वो पूरा कोर्ट रूम ड्रामा है। और ये पूरा जो चार्ट है ये आप देख सकते हैं, इसमें मैंने सब कुछ चीज़ें सब कुछ हाईलाइट किया है कि किस तरह से एएमजी और ADANI एंटरप्राइज इससे रिलेटेड है और किस तरह से यहाँ पर चीज़ें चेंज हुई है। तो आप Twitter पे ज़रूर इसको अगर आपको और डिटेल में और धीरे धीरे समझना है, वैसे मैंने बहुत ढंग से और धीरे धीरे वीडियो बनाया है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और इस तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक्स जो you know generally आप देखेंगे यूट्यूब पर टच नहीं करते हैं, तो अगर आपको इसे पसंद आता है तो यार इसको शेयर करो अपने जो इन्वेस्टिंग ग्रुप जो होते हैं उनमें शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे कनेक्ट कर पाएँ, और शेयर करो। Thank you so much, bye bye.